ओके दोस्तों, यहाँ पर अभी आप देख सकते हो दोस्तों something went wrong problem try again की आपको देखने को मिल रही है यूट्यूब के ऊपर। चाहे वो आप यूट्यूब के ऊपर इंटरनेट आपका है और आपको तब भी ये problem देखने को मिल रही है, तो भाई लोगों इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपको इंटरनेट के हवाले से अगर कोई problem देखने को मिल रही है तो इस वीडियो के ऊपर दोस्तों अगर आपको ये कि इसके अलावा आपको कोई ट्राई अगेन की और कोई problem देखने को मिल रही है उसको भी दोस्तों इसी तरीके से सॉल्व किया जाएगा। अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे तो आपकी problem 100% सॉल्व हो जाएगी। अब हमें करना क्या होगा दोस्तों, इस YouTube को आना बैक, और बैक आने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पर सर्च करना है YouTube। अब जैसे हम YouTube को सर्च करेंगे, अब मेरे पास यहाँ पर ये पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों मुझे यहाँ पर एक अपडेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा या ओपन का, लेकिन अगर आपको अपडेट का ऑप्शन देखने को मिले तो यहाँ से दोस्तों आपने इसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद दोस्तों आपने इसको YouTube पे प्रेस करके रखना है और ऐप इन्फो का ऑप्शन आ जाएगा। अब जैसे यहाँ पर आएगा, नीचे आके दोस्तों आपको क्लियर डाटा पे क्लिक करना है और क्लियर ऑल डाटा कर देना है। इसका जितनी भी हिस्ट्री होगी और क्लियर डाटा इसके जो है वो आपकी जो problem सॉल्व करेगा इससे ही। लेकिन उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये भी सीन आ जाता है कि आपकी परमिशंस जो है वो अलाउ नहीं होती है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है वो ऑप्शन नीचे आएगा एक ऑटो स्टार्ट का। इस जगह पर आपको एक ऑटो स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है इस जगह पर, ठीक है। यहाँ पर आपने इसको जो है वो यहाँ पर अनेबल करना है, अगर आ जाए, अगर नहीं आता तो फिर आपने इसको छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर install apps from unknown sources, आप इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ये ऑन दिखेगा तो आपने इसको ऑफ कर देना है। याद रखिएगा इस पे दोस्तों आप जैसे इसको ऑफ करोगे आपकी YouTube safe रहेगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आने के बाद हमें बैक आ जाना है और बैक आने के बाद दोस्तों हमें YouTube को जो है कुछ लोग क्या करते हैं कि अपने फ़ोन के ऊपर जो है वो अननोन ऐप्स का यूज़ करते हैं, अनऑफिशियल ऐप्स का यूज़ करते हैं, उनको आपने डिलीट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने इसको ओपन करना है और चलेगी। और अगर दोस्तों ना करे तो फिर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपने दोबारा से अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है और यहाँ पर आपको नेटवर्क सर्च करना है। अब जैसे नेटवर्क आप सर्च करोगे यहाँ पर अब आएगा, यहाँ पर आपको देख रहे हो reset wifi mobile network and Bluetooth, आपने इस पर क्लिक करना। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिलेगा जो भी, लेकिन आपको रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन नीचे आपको देखने को मिलेगा, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और आपके फ़ोन की जो लॉक लगा हुआ उसको आपको यहाँ पर ड्रॉ कर देना है। उसके बाद दोस्तों रीसेट का ऑप्शन कुछ इस तरीके से आएगा और आपने इसको ओके कर देना है। अब जैसे आप ओके करोगे आपके फ़ोन की network settings has been reset और आपकी जितनी भी आ, न, मतलब वाईफाई के ऊपर कोई भी problem चल रही होगी वो रीसेट हो जाएगी और सॉल्व भी हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने जो वो पूरे एक मिनट जो है वो दोस्तों फ्लाइट मोड को ऑन करके रखना है। अब जैसे फ्लाइट मोड को ऑन करके रखोगे आपकी problem इससे ही सॉल्व हो जाएगी। आपने इसको एरोप्लेन को आपने ऑन कर देना है, ऑफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप YouTube को ओपन करोगे और आपके पास ये problem नहीं आने वाली है। अभी दोस्तों मैं जो यहाँ पर वाईफाई को ओपन कर लेता हूँ अपना, क्योंकि मैंने जब यहाँ पर अपना आ, मतलब रीसेट किया है वाईफाई की सेटिंग्स को। अब यहाँ पर दोस्तों मैं अपना पासवर्ड डाल लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों हम इस पर कनेक्ट पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद दोस्तों जैसे ही हम YouTube को ओपन करेंगे और हमारे पास ये problem हमारी सॉल्व हो जाएगी। अभी दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कोई सीन यहाँ पर दोस्तों कितनी स्पीड दे रहा है देख सकते हो, आगे हमें problem देखने को मिली थी। सो इस तरीके से दोस्तों आप सॉल्व कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस यार मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।